नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana digital free shiksha के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, HSSC भर्ती का एक मामला है जिसमें गड़बड़ी के ऊपर चेयरमैन साहब का नया बयान आया है, तुरंत एक्शन लिया गया है। अगर आप भी पूरी इन्फॉर्मेशन देखना चाहते हैं तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हरियाणा की HSSC की हो या haryana kaushal rojgar nigam की हो या एचपीएससी की हो, सभी भर्तियों की जानकारी तुरंत आपके साथ शेयर की जाती है हमारे चैनल के ऊपर। इसलिए आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए साथियों देख लेते हैं क्या बड़ी अपडेट है। तो साथियों ये मामला है हरियाणा पुलिस भर्ती से रिलेटेड। ये जो अब वाली भर्ती नहीं है, 2019 वाली भर्ती का मामला है। इसमें रिकॉर्ड मांगा गया था हाई कोर्ट में और उस रिकॉर्ड के लिए 2 लाख रुपए का जुर्माना भी HSSC के लगाया गया है। लेकिन इसमें कहाँ गलती हुई है इसके बारे में चेयरमैन साहब ने स्पष्ट किया है। तो ये देखिए, चेयरमैन साहब ने कहा है कि रिकॉर्ड 2014 के बाद जितनी भी भर्तियां हुई सभी का पूरा रिकॉर्ड HSSC के पास है। साढ़े तीन करोड़ रुपए की लागत से HSSC ने मॉडर्न रिकॉर्ड रूम बनाया है और पूरा रिकॉर्ड उपलब्ध है। कंप्यूटर में साथियों आजकल डिजिटल रिकॉर्ड उपलब्ध रहता है, इसलिए एक क्लिक से आप पूरा रिकॉर्ड निकाल सकते हैं। लेकिन दैनिक सवेरा ने जब अध्यक्ष भोपाल सिंह जी खत्री से शुक्रवार को पूछा कि क्या पुलिस भर्ती से संबंधित रिकॉर्ड आयोग के पास नहीं है, या अगर है तो उसे हाई कोर्ट में पेश क्यों नहीं किया गया, तो अध्यक्ष साहब ने जवाब दिया कि हमारे पास 2014 के बाद जितनी भी भर्तियां हुई हैं सभी का रिकॉर्ड है। यह रिकॉर्ड डिजिटल फॉर्मेट में है। इसके लिए HSSC ने साढ़े तीन करोड़ की लागत से मॉडर्न रिकॉर्ड रूम बनाया है। इसमें रोल नंबर और कैटेगरी नंबर डालकर चंद सेकंडों में ही पूरा रिकॉर्ड उपलब्ध किया जा सकता है। वर्ष 2018 की पुलिस भर्ती से संबंधित भी पूरा रिकॉर्ड HSSC के पास उपलब्ध है। जब हाई कोर्ट में सुनवाई हुई थी और रिकॉर्ड पेश करने के आदेश हुए थे, तब HSSC के एडीए, एडीए उस आदेश को सही से नहीं पढ़ पाया। यानी कि साथियों आपको भी पता है कि कोर्ट केस का जो मसला देखने के लिए अधिकारी नियुक्त किए गए हैं, इस चक्कर में जब एडीए आदेश को सही से नहीं पढ़ पाया, इस चक्कर में आयोग ने केवल उस उम्मीदवार का रिकॉर्ड ही अदालत में पेश किया जो कि याचिका करता है, मगर अदालत ने 3 सुनवाई पर वह रिकॉर्ड नहीं देखा। HSSC की मिसकम्युनिकेशन के कारण ऐसा हुआ है। यानी कि ऐसी बात नहीं है कि रिकॉर्ड उपलब्ध नहीं है HSSC के पास, ये मिसकम्युनिकेशन के कारण हुआ है। हाई कोर्ट में पहले तो कह दिया कि रिकॉर्ड नहीं है और बाद में रिकॉर्ड दे दिया गया, इससे गलत संदेश गया है। और ये सारी जो जानकारी है ये एडीए के गलत आदेश पढ़ने से हुआ है साथियों। इसके अलावा चेयरमैन साहब ने यह भी कहा है कि HSSC से जुड़े लगभग 4000 केस हैं और हर रोज़ 40 केस लगते हैं।
तो उसमें जो अधिकारी नियुक्त किए गए हैं उनकी जिम्मेदारी बनती है साथियों, जिस एडीए ने हाई कोर्ट के आदेश को सही से नहीं पढ़ा उसे हटा दिया गया है, यानी कि इसके ऊपर तुरंत एक्शन लिया गया है और इस एडीए को हटा दिया गया है, क्योंकि इससे क्या है कि जो छवि है वो गलत बनती है। और साथियों, जो मामला सामाजिक आर्थिक मानदंड का है कि वो क्यों दे दिए गए किसी कैंडिडेट को और किसी को क्यों नहीं दिए गए, इसके बारे में भी चेयरमैन साहब ने जवाब दिया है। दैनिक सवेरा ने पूछा कि अगर उम्मीदवारों ने पिता न होने का प्रमाण पत्र लगाया हुआ था तो याचिकाकर्ता को सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक क्यों नहीं मिल पाए और अन्य को क्यों मिल गए, यानी कि किसी को नंबर दे दिए गए और किसी को नंबर क्यों नहीं दिए गए। इसके बारे में चेयरमैन साहब ने बताया कि दस्तावेज जांच के लिए मुख्य सचिव से स्टाफ मांगा जाता है, मुख्य सचिवालय से क्लर्क सहायक भेजे जाते हैं, उन्हें दस्तावेज जांच करने का तरीका भी बताया जाता है, मगर फिर भी अलग-अलग तरीके से दस्तावेज जांच कर नंबर दे दिए गए। कुछ उम्मीदवारों को पिता न होने के प्रमाण पत्र पर अंक दे दिए गए, जबकि याचिकाकर्ता को अंक नहीं दिए गए। अब सभी उम्मीदवारों की जांच हो चुकी है, यह पता लग गया है कि किन्हें नंबर मिले हैं और किन्हें नंबर नहीं मिले हैं। यह सारी सूची अगली सुनवाई पर हाई कोर्ट में दे दी जाएगी। यानी कि साथियों, जो जानकारी अब तक नहीं पहुंची थी वो जानकारी तो हाई कोर्ट में पहुंचा दी जाएगी, लेकिन अब तक ये जानकारी मिसकम्युनिकेशन के कारण जो गलती हुई है और एडीए ने जो सही से आदेश नहीं पढ़ा उस कारण ये गलती हुई है, जिसके ऊपर चेयरमैन साहब ने तुरंत एक्शन लेते हुए उस एडीए को हटा दिया गया है और अब इसमें अगली सुनवाई के ऊपर पूरा रिकॉर्ड है वो हाई कोर्ट को उपलब्ध करा दिया जाएगा। तो साथियों, ये हरियाणा पुलिस भर्ती का मामला है, पुरानी भर्ती है, फिलहाल वाली भर्ती नहीं है। इस भर्ती में सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के जो फादरलेस के नंबर दिए जाते हैं या जो अनाथ बच्चों को नंबर दिए जाते हैं, उसमें साथियों जो किसी को नंबर दिए गए हैं और किसी को नहीं दिए गए, उन नंबरों के ऊपर ही याचिकाकर्ता ने ये कोर्ट केस किया हुआ है। आपकी राय क्या है, आप भी शेयर कर सकते हैं। चेयरमैन साहब ने जो भी इसमें बातें थी वो स्पष्ट कर दी हैं। यानी कि साथियों, जो गलत संदेश गया है उसको कहीं ना कहीं ये मिसकम्युनिकेशन की वजह से हुआ है, जिसके बारे में चेयरमैन साहब ने सब कुछ स्पष्ट कर दिया है। ऐसे ही और बेहतरीन अपडेट के लिए चैनल के साथ बने रहें। अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।